सो हेलो गाइज, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि ठीक होंगे। गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं fedral bank personal loan के बारे में। अगर आप चाहते हैं घर बैठे fedral Bank Se Personal Loan ले लें तो गाइज आज के इस वीडियो में हम वही बताने वाले हैं किस प्रकार से जो है आप यहाँ पे फेडरल बैंक में ऑनलाइन अप्लाई करके लोन ले सकते हैं। यहाँ पे डॉक्यूमेंट क्या देनी होती है, एलिजिबिलिटी आपको कितना का मिल जाता है, टोटल चीज़ जो है इस वीडियो में हम Cover करके आप सबको दिखा देते हैं। गाइज यहाँ पे जो है मिनिमम डॉक्यूमेंट पे आप 25 लाख तक लोन ले सकते हैं और गाइज उसको जो है ईएमआई के तहत 48 मंथ के अंदर चुका सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा आप सबको जो है ये फैसिलिटीज fedral Bank के अंदर देखने को मिल जाता है। तो गाइज लोन अप्लाई करने के लिए जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां पे क्लिक करेंगे, रीडायरेक्ट जो है आप इस पेज पे आ जाएंगे या आप फेडरल बैंक के ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं क्रोम के माध्यम से। यहाँ पे आने के बाद गाइज आपको जो है पर्सनल का सेक्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पे आते हैं। उसके बाद गाइज नीचे आप आते हैं तो यहाँ पे जो है लोन वाला सेक्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो सिंपली गाइज लोन वाले सेक्शन में आप देखेंगे यहाँ पे Personal Loan दिया गया है। अगर आप मोबाइल यूज करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको थ्री डॉट आएगा, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइज आप पर्सनल सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ पे Personal Loan देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइज यहाँ पे जो है आपको Personal Loan के कुछ फीचर्स दिखाए जाएंगे, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे बताया जा रहा है कि मैक्सिमम लोन अमाउंट जो है आपको 25 लाख तक मिल सकता है, जो कि यहाँ पे फास्ट प्रोसेसिंग है, ठीक है। मैक्सिमम टर्न ओवर मंथ जो है 48 मंथ दिया गया, 48 मंथ तक के लिए जो है आप यहाँ पे लोन ले सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे जो है मिनिमम पेपर वर्क बोला जा रहा है, यानी कि गाइज डॉक्यूमेंट बहुत ही कम लगेगी, अट्रैक्टिव इंटरेस्ट रेट रहेगा, जो आपके मार्केट में इंटरेस्ट रेट देखने को मिलता है सेम आपको यहाँ पे भी जो है देखने को मिल जाएगा। अवेलेबल जो है ऑल ब्रांच में है। अब गाइज हम बात करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे एक टर्म एंड कंडीशन दिया गया है, आपका सैलरी जो है पच्चीस हज़ार से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। पच्चीस हज़ार से ऊपर होता है तो गाइज यहाँ पे जो है हंड्रेड परसेंट आपको लोन दे दिए जाते हैं। गाइज यहाँ पे जो है एलिजिबिलिटी देखने को मिल जाता है, एलिजिबिलिटी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइज यहाँ पे बताया जाता है आप रेसिडेंटल इंडिविजुअल हैं तो गाइज यहाँ पे जो है आपको लोन मिल सकता है, जो कि आपका स्टार्टिंग सैलरी जो है पच्चीस हज़ार से ऊपर होना चाहिए। आपका एज जो है साठ वर्ष से नीचे होना चाहिए। यहाँ पे number of year present job दिया गया है, यानी कि गाइस जहाँ पे आप जॉब करते होंगे वहाँ पे लगभग तीन साल पुराना आप वर्कर होंगे। अब गाइस हम बात करते हैं इसके डॉक्यूमेंट के बारे में। डॉक्यूमेंट पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट के सारे लिस्ट खुल के आ जाते हैं। यहाँ पे बताया जाता है कि केवाईसी डॉक्यूमेंट में जो है आपको यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट देना होगा, जो कि यहाँ पे आइडेंटिटी प्रूफ में आप अपना passport, voter ID card, driving licence, PAN card दे सकते हैं, यानी कि गाइस इसमें से एक भी जो है आपके पास डॉक्यूमेंट है तो गाइज यहाँ पे आप दे सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे एड्रेस प्रूफ में जो है आप अपना राशन कार्ड दे सकते हैं, अपना इलेक्ट्रिसिटी बिल दे सकते हैं या अपना आधार कार्ड दे सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे देखा जाए तो गाइज मिनिमम डॉक्यूमेंट रखा गया है, मात्र आपके पास पैन कार्ड और आधार कार्ड है तो यहाँ पे इजीली आपको लोन मिल जाएगी। लेटेस्ट फोटो जो है आपके पास दो पीस होना चाहिए, ठीक है। नीचे आते हैं तो यहाँ पे जो है इनकम डॉक्यूमेंट मांगा जा रहा है, मतलब गाइस यहाँ पे लेटेस्ट सैलरी का सर्टिफिकेट जो है आपको तीन मंथ का देना होगा, ठीक है। यानी कि गाइस आपके अकाउंट में जो पैसा आता है पच्चीस हज़ार तीस हज़ार जो भी आपका मंथली आता है उसका स्टेटस जो है आपको तीन मंथ का यहाँ पे देना होगा। उसके बाद गाइस यहाँ पे एक फॉर्म सिक्सटीन आता है जो कि इनकम टैक्स रिटर्न का आता है, वो आपको यहाँ पे फॉर्म फिलअप करके देना होगा। लास्ट जो है टू इयर्स का, ठीक है। लास्ट यहाँ पे सिक्स मंथ का सैलरी अकाउंट स्टेटमेंट देना होगा। ये जरूरी नहीं है कि आपको इतना सारे डॉक्यूमेंट देना ही है। सिंपली गाइस यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड देते हैं, उसी से जो है आपका सिबिल स्कोर चेक करके लोन दे दिया जाता है। तो गाइज अब हम बात करते हैं इसके इंटरेस्ट रेट के बारे में। तो इंटरेस्ट रेट पे आप क्लिक करते हैं, यहाँ पे जो है एक पीडीएफ के माध्यम से आपके स्क्रीन पर दिख जाएगी, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे सारे इंटरेस्ट रेट के बारे में बताया गया है। तो एक बार जो है आपको यहाँ पे रीड कर लेनी है। देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है personal loan लेते हैं तो गाइज यहाँ पे जो है आपको चौदह पॉइंट उनचास परसेंट हाईएस्ट इसका इंटरेस्ट रेट रखा गया। स्टार्टिंग जो है ग्यारह पॉइंट उनचास से दिया गया। तो गाइज काफ़ी कम यहाँ पे जो है इंटरेस्ट रेट आपसे लिया जाएगा। ग्यारह पॉइंट उनचास परसेंट जो है आपको लगभग यहाँ पे मंथली बेस जोड़ेंगे तो गाइज यहाँ पे पचहत्तर पैसा जो है परसेंट इंटरेस्ट रेट पड़ेगा। एक रुपया भी जो है आपसे यहाँ पे इंटरेस्ट रेट मंथली बेस नहीं लिया जा रहा। तो गाइस यहाँ पे काफ़ी कम जो है आपको इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाता है। ये चीज़ जो है फेडरल बैंक के अंदर काफ़ी अट्रैक्टिव लगती है। अब गाइस हम बात करते हैं Personal loan के लिए अप्लाई कैसे करेंगे। सिंपली गाइस स्क्रॉल करके आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे जो है personal loan ईएमआई कैलकुलेटर मिल जाता है। मतलब गाइस यहीं से आप अपना पता कर सकते हैं कि आपका जो है ईएमआई किस्ती क्या होगा, इंटरेस्ट रेट आपसे कितना लिया जा रहा है। मान लीजिए गाइज यहाँ पे जो है दो लाख रुपया हम लोन अप्लाई कर रहे हैं, दो लाख रुपया हमको लोन लेना है। गाइज यहाँ पे इंटरेस्ट रेट हम सेट करेंगे जो कि यहाँ पे मैक्सिमम जो है ग्यारह पॉइंट उनचास परसेंट रखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इंटरेस्ट रेट सेट कर लेते हैं। उसके बाद जब नीचे आते हैं तो यहाँ पे जो है मंथ पूछा जाता है कि कितने दिन के लिए जो है हमको यहाँ पे लोन लेना है। तो यहाँ पे जो है हम पैंतीस मंथ सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद गाइस नीचे जो है इंटर एडिशनल मंथ पेमेंट दिया गया है। अगर आप दूसरा भी ईएमआई भरते होंगे तो यहाँ पे फिलअप करेंगे, नहीं तो इसको आप खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद आप ई एम आई कैलकुलेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे जो है आपको देखने को मिल जाता है आपका ई एम आई किस्ती जो है छः हज़ार सात सौ सतहत्तर रुपया का होगा, ठीक है। उसके बाद गाइस यहाँ पे टोटल इंटरेस्ट रेट जो है आपको यहाँ पे सैंतीस हज़ार एक सौ तिरानवे रुपया हो जाएगा, जो कि इंटरेस्ट रेट यहाँ पे ग्यारह पॉइंट पचपन परसेंट का जोड़ा गया है, ठीक है। यहाँ पे टोटल पैसा जो है रिपेमेंट आपको करना होता है दो लाख सैंतीस हज़ार एक सौ तिरानवे रुपया। मतलब गाइस यहाँ पे जो है सैंतीस हज़ार रुपया जो आपका इंटरेस्ट रेट होता है वो आपको मिलाकर यहाँ पे रिपेमेंट करना होता है। तो गाइज यहाँ पे काफ़ी कम आपको इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाता है, ठीक है। अब गाइस हम बात करते हैं कि लोन अप्लाई कैसे करेंगे। गाइस लोन अप्लाई करने के लिए जो है आपको एक स्टेप बैक आना है। आप एक स्टेप बैक आते हैं, उसके बाद गाइस यहाँ पे गेट ए कॉल बैक का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइस आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होती है। यहाँ पे जो है कुछ फॉर्म आपको फिलअप करने होते हैं। गाइस सबसे पहले जो है आपको यहाँ पे अपना नेम फिलअप करना है, यानी कि गाइस जो पैन कार्ड आधार कार्ड पे आपका नेम है वो नेम आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। अगर आपका खाता इसमें है तो यहाँ पे फिलअप करेंगे, नहीं तो इसको आप खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बोला जा रहा है are you living about, यहाँ पे लिविंग होंगे तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, नहीं तो आप नो पे सेलेक्ट कर सकते हैं।
उसके बाद गाइस आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे जो है फ़ोन नंबर पूछा जा रहा है। फ़ोन नंबर लैंडलाइन आपके पास है तो फिलअप करेंगे, नहीं तो सिंपली आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पे जो है आपका ईमेल आईडी पूछा जा रहा है, तो ईमेल आईडी जो है आपको यहाँ पे फिलअप कर देनी है। ईमेल आईडी फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं अपना स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे जो है आप अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद गाइज नीचे जो है यहाँ पे परफॉर्म ब्रांच दिया गया है, आप अपना ब्रांच सेलेक्ट करेंगे। यानी कि गाइज जो आपके घर के नियरेस्ट में ब्रांच होगा वो, वो ब्रांच जो है आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। सेलेक्ट करने के बाद आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे सबमिट का बटन मिलता है। सिंपली गाइज आपको जो है सबमिट पे क्लिक कर देना है। गाइज जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करते हैं उसके बाद गाइज यहाँ पे जो है एक मैसेज शो होती है। यहाँ पे बोला जा रहा है thank thank you for requesting a call back, our representative will connect you as soon as possible. यहाँ पे आपका फॉर्म जो है सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। उसके बाद गाइज यहाँ पे बताया जा रहा है कि फेडरल बैंक के कोई कर्मचारी आपके पास कॉल करेंगे और गाइज लोन से संबंधित आपसे कुछ जानकारी मांगेंगे, आपको अपना जानकारी दे देना है, डॉक्यूमेंट आपको अपना बता देना है। उसके बाद गाइज आपको जो है यहाँ पे लोन अप्रूव कर दिया जाता है। आपका सिबिल स्कोर देखा जाएगा, अगर आपका सिबिल स्कोर ठीक ठाक होता है तो गाइज यहाँ पे चौबीस से अड़तालीस घंटा के अंदर जो है आपके लोन का डिसीजन बता दिया जाता है कि आपको लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो सिंपली गाइज इस प्रकार से जो है आप फेडरल बैंक में अपना लोन अप्लाई कर सकते हैं और गाइज इसका लाभ आप उठा सकते हैं। गाइज इससे रिलेटेड आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है तो वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। आपका एक लाइक जो है हमको ऐसे वीडियो बनाने में काफ़ी मोटिवेट करता है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए Bestan Need.